यह आपका ग्रील है गेसो ग्रील और इसका यह आपको पूरा यूजिंग दिया है कैसे यूजि करना है और यहापको यूजेवल का ओपनिंग करें अब यहां से यह निकाला यह इसका इस्टेंड है और यह वुकलेट है यह जो चार इस्टेंड है करकी गैस पर रखना है यहां पर पानी डालना है इकलास और यह लगन अगर आप इसके उपर ऐसे कुछ भी आइटम बनाओके चीला डोसा नान पुराटा अगर आप खाने के अंदर कोई फ्लेवर वगरा भी लेना चाहते हो तो आदा कब पानी आदा कब जूस डालोगे का रूमा फ्लेवर खाने के अंदर इसका यह सेंटर है इतना इसमें आप लिक्वेट आइटम बना सकते हो जैसे चीला डोसा वगरा और बाकी कोई भी चीज यह पूरा तवा बरके ही उजिका जैसे तवा घर पर आपका होट होता है तो अपको उठाने के लिए यह आपका स्टेंड भी है इसके लिए आपका स्टेंड भी है कि यह खाने के लिए ओटर रेस्ट्वेंड जाते हो जो कि राई हो जाता है सुख जाता है इसके उपर रोस्टर बना के गाए तो डालने के लिए कर दो कि आप मिनिट के बाद इसको ऐसे टर्ण करना है तो कि आपका रेडी हो जाएगा कर दो कर दो कर दो कि जैसे कि मैं आपको यह कि चीला बना के दिखाता हूं जो कि आप गर पाओल डाल के बनाते हैं इसके उपर ओल प्री बना के दिखाते हैं वोल डालना है और ऐसे गुमाना है जैसे कि आपका यह चीला दयार हो गया इसको असानी से इसे उटा सकते हैं यह आप घर पर बनाते हो तो यह चिपक जाता है जैसे कि सिंगना ना है वादम पकोड़ा जो कि आप इनको अल्दी राम का लेकर आते हो वो कि में फ्राई करिके दिखें यह यह आप पानी के साथ कच्चा लिया पानी से गिला गिया मसाला लगा के आप इसके उपर एसे रहें पाइम मिनेट में आपका यह आदा किलो बादम त्यार हो जाएगा इसको हरे एक मिनेट के बाद ऐसे इलाना पड़े जैसे आप आतना पज़े रहा है जैसे कि मिकेन का आप मार्केट से लिकर आते हैं पुटैटो पॉप के घर पे आप इनको प्राई करके घासें के उपर ऐसे डालना है तो यह रोस्टेड बनाके देगा प्राई करने की लोड़ हुए पिंग्नाचे पॉटैटो पॉप सालू डिक्टी बगएरा और तंबी तर्था चाहरा बनका है तो आप नॉन्वेजी उस्टेश्ट है तो नॉन्वेजी बनासक है यह देगा यह तो आपके यह तो पेल प्राई के देग्श्टों है इसका रेसिपी कुको भी लेगा साथ कुको हो चुका है और अब टिकन पिलावने बॉक्ट झाल